टाइम गॉड का टास्क हारने के बाद बिग बॉस ने Karanveer Mehra को बुलाया कन्फेशन रूम में और कन्फेशन रूम में Karanveer Mehra को बिग बॉस ने कह डाली ऐसी बात और सारी की सारी Secret जानकारी बता दी कि क्यों वो टाइम गॉड नहीं बना, किसकी वजह से Karanveer Mehra जो है टाइम गॉड बनते बनते रह गया। साथ ही साथ यहाँ पर आपको बता दें कि Karanveer Mehra को Secret वीडियो भी दिखा दी बिग बॉस ने कन्फेशन रूम में। किसकी Secret वीडियो दिखाई? यहाँ पर Vivian Dsena की और साथ में Rajat की। क्या था उस Secret वीडियो में? साथ ही साथ आपको यहाँ पर बता दें कि कौन सी Secret चीज़ें पूरी की पूरी बिग बॉस ने Karanveer Mehra को बता दी हैं कन्फेशन रूम में बुलाकर, आधा घंटा कन्फेशन रूम में बिठाकर। चलिए आपको बताते हैं, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लें, साथ में घंटी के निशान को भी आप ज़रूर दबा दें। दरअसल आपको बता दें कि बिग बॉस के घर के अंदर यहाँ पर बिग बॉस ने सीधा सीधा जैसे ही कन्फेशन रूम में बुलाया Karanveer Mehra को और कहा कि तुम्हारे टाइम गॉड ना बनने के पीछे सबसे बड़ा हाथ Rajat Dalal का है और साथ में Vivian Dsena का है। Vivian Dsena ने तुम्हें धक्का तो दिया, लेकिन उसके पीछे अकेले Vivian Dsena नहीं है, Rajat Dalal का भी पूरा बराबर का हक है। क्योंकि मैं तुम्हें Secret बात बताना चाहता हूं करणवीर, बिग बॉस ने कहा कि टाइम गॉड टास्क में जब तुम दावेदार बन गए उसके बाद यहां पर तुम्हारी पीठ पीछे Vivian Dsena बात कर रहे थे Rajat Dalal से, और Rajat Dalal ने कहा कि कोई भी टाइम गॉड बन जाए, अविनाश टाइम गॉड बन जाए, फिर चाहे दिग्विजय बन जाए, ईशा बन जाए, बग्गा बन जाए, लेकिन Karanveer Mehra को हम टाइम गॉड नहीं बनने देंगे। कोई भी टाइम गॉड बन जाए, इकलौता Karanveer Mehra जो है टाइम गॉड नहीं बनना चाहिए। और ये वाली Secret वीडियो भी बिग बॉस ने दिखा दी Karanveer Mehra को और बता दिया कि देखो तुम्हारे पीठ पीछे किस तरह से Rajat Dalal गंदी चाल चल रहा है। Rajat Dalal की जैसे ही Secret वीडियो Karanveer Mehra ने देखी कि रजत उसमें वीडियो में कह रहा था कि भले ही दिग्विजय टाइम गॉड बन जाए, भले ही यहाँ पर अविनाश टाइम गॉड बन जाए, लेकिन Karanveer Mehra को मैं नहीं बनने दूंगा। तो यहाँ पर बिग बॉस ने कहा कि सभी घर वाले नए टाइम गॉड को बनाने में नहीं लगे थे, बल्कि सिर्फ और सिर्फ करणवीर तुम्हें हराने के लिए लगे थे। देख लो किस तरह से पूरा का पूरा घर तुम्हारे खिलाफ हो चुका है और तुम बिग बॉस के घर के अंदर अकेले पड़ चुके हो। यहाँ तक कि जिसे तुम अपना दोस्त मानते थे Vivian Dsena, वो भी तुम्हारी तरफ नहीं है, और जिसे तुम अपना सबसे करीबी मानते थे Shilpa Shirodkar, वो भी पूरी तरह से इनके साथ ये गंदी चाल चल चुकी है। उसे भी पता है कि ये सभी के सभी गंदी चाल चल रहे थे। ऐसे में अब Karanveer Mehra उठाने वाले हैं बड़ा कदम। तो आप इसको लेकर क्या कुछ कहना चाहते हैं कमेंट करें और ऐसी लेटेस्ट अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।